हेलो गाइस, मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं ModxTech. स्वागत है दोस्तों आप सभी का indian pc setups के एपिसोड नंबर 64 के अंदर। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कुछ आप ही लोगों के भेजे हुए यार गेमिंग लैपटॉप के सेटअप्स होगा। इस वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है, तो यार वीडियो को एंड तक देखते रहना। एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सो मेक श्योर कि आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब करके रखें एंड उस बेल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर से दबा देना, दबा के ऑल के ऊपर कर देना ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब जल्दी से करते हैं इस वीडियो को हम लोग शुरू। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को स्पॉन्सर करा है Grabkeys dot in website ने। अगर आपको काफी बढ़िया प्राइसेस के ऊपर विंडोज 10 या फिर 11 Pro की OEM की या फिर रिटेल की परचेस करनी है तो आप Grabkeys dot in website के ऊपर जा सकते हो। यहां पर आपको बहुत ही बढ़िया एंड अट्रैक्टिव प्राइसेस के ऊपर एंड काफी सस्ते में Windows 10 एंड 11 Pro की OEM की और रिटेल की देखने को मिल जाती है। साथ ही यहां पर आपको MS ऑफिस की कीज देखने को मिल जाती है। सो मेक श्योर कि आप जाके इस वेबसाइट को चेकआउट करें अगर आपको कीज परचेस करनी हो तो लिंक आप लोगों को नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। और आपको अगर अपने लिए एक एडिटिंग या फिर एक gaming pc परचेस करना है तो आप हमारी वेबसाइट modxcomputers.com वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो। ये one of the best website है पूरे इंडिया के अंदर। अगर आपको अपने लिए Custom PC बाय करना हो तो आप डेफिनेटली इस वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो। यहां पर आपको प्रीबिल्ट पीसी और Custom PC दोनों ऑप्शन यहां पर देखने को मिल जाता है। आप अपने हिसाब से प्रीबिल्ट पीसी सिलेक्ट कर सकते हो या फिर Custom PC के ऑप्शन के अंदर जाकर के अपने हिसाब से पार्ट्स को सिलेक्ट करके डायरेक्टली यहां से एक पीसी परचेस कर सकते हो। हमारा एक यूट्यूब चैनल भी है जो कि है ModxComputers। यहां पर हम लोग अपने काफी सारे कस्टमर्स के pc builds को दिखाते रहते हैं, तो आप उसको भी जाकर के चेकआउट कर सकते हो। चैनल की लिंक नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, साथ ही हमारी वेबसाइट की भी लिंक नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। अब हम जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं, बात करते हैं हमारे सबसे पहले एंट्री के बारे में। तो ये हमको भेजी है तुषार साहू जी ने, जो कि रहने वाले हैं महाराष्ट्र के, 22 साल की इनकी उम्र है एंड ये एक स्टूडेंट है एंड वेब डेवलपर है। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर इन्होंने जो एक डिसेंट साइज की डेस्क है कि जिसके के ऊपर इन्होंने अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है एंड देख सकते हो यार फर्स्ट लुक में इनका सेटअप देखने में काफी अच्छा लगता है। आरजीबी लाइट्स के इन्होंने यहाँ पर यूज कर रखा है एंड पर्पल कलर में इन्होंने यहाँ पर उसको सेट कर रखा है। थीम ओवरऑल पूरे सेटअप की काफी अच्छी लग रही है देखने में। बाकी अब बात कर लेते हैं इनके लैपटॉप के बारे में। तो जो लैपटॉप यहाँ पर यूज करते हैं वो आता है Asus की तरफ से उनका टफ A15। बाकी इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो प्रोसेसर इसके अंदर मिल जाता है AMD की तरफ से Ryzen 7 4800H, रैम इसके अंदर जो टोटल सिक्सटीन जीबी मिल जाती है, ग्राफिक्स कार्ड मिल जाता है इसके अंदर GTX 1650 Ti and बाकी स्टोरेज में फाइव वन टू जीबी की SSD and one terabyte की हार्ड ड्राइव। बात करें इनके पेरिफेरल्स के बारे में तो देख सकते हो यहाँ पर एक डेडिकेटेड अलग से मॉनिटर भी यूज करते हैं। तो जो मॉनिटर है वो आ जाता है यहाँ पर LG की तरफ से उनका अल्ट्रा गियर सीरीज के अंदर twenty seven G L six fifty F जो कि ट्वेंटी सेवन इंचेस का है, आईपीएस पैनल के साथ में आता है, ten eighty P one forty four hertz के रिफ्रेश रेट के साथ में यहाँ पर आ जाता है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं कॉजिंग बाइट की तरफ से C B G K twenty one, Themis sixty one and mouse इनके पास ड्रैगन वॉर का E L E G nine. बाकी अलग से यहाँ पर एक लैपटॉप कूलिंग पैड भी यूज कर रहे हैं जो कि आता है कॉजिंग बाइट की तरफ से उनका एस्ट्रॉइड। बात करें हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम इन्होंने ओवरऑल अपने सेटअप के अंदर जो यहाँ पर काफी अच्छा कर रखा है। बिल्कुल भी आपको जो है वायर्स यहाँ पर देखने को भाई बहुत ही ना के बराबर देखने को मिलती है।
एंड डेस्क के नीचे की तरफ भी इन्होंने वायर्स को बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर मैनेज कर रखा है। ओवरऑल पूरा सेटअप देखने में काफी नीट एंड क्लीन एंड काफी वेल मेंटेन्ड लगता है। अब इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को यहाँ पर यूज करते हैं मोस्टली यहाँ पर जो है वेब डेवलपमेंट करते हैं या फिर ऐप डेवलपर हैं, तो उसके लिए जो अपने सेटअप को मोस्टली यहाँ पर यूज करते हैं। बाकी थोड़ी बहुत ही Gaming भी अपने सेटअप के ऊपर यहाँ पर कर लेते हैं। एंड उस चीज में इन्होंने यहाँ पर बताया कि जो डेवलपमेंट, ये जो वेब डेवलपमेंट यहाँ पर करते हैं उसके अंदर इनको जो है डुअल स्क्रीन जो है ये इनको यहाँ पर काफी हेल्प करती है। और साथ ही साथ अगर Gaming करनी हो तो उस हिसाब से मॉनिटर भी काफी बढ़िया हो जाता है, twenty seven inches one forty four hertz. और जो इनके लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन है काफ़ी अच्छी इनको यहाँ पर Gaming करा देता होगा। टेन एटी पी लेवल की Gaming करने में इनको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं आती होगी। G T X sixteen fifty T I use कर रहे हैं with the Ryzen seven forty eight hundred H. So performance ten eighty P level की काफ़ी डिसेंट यहाँ पर मिल जाती होगी। सेटअप आपका ओवरऑल जो है मेरे को काफ़ी अच्छा लगा एंड एज सच यहाँ पर कोई भी सजेशन नहीं है कुछ भी अपग्रेड करने के लिए, जैसे आप यूज़ कर रहे हो काफ़ी बढ़िया है। Thank you so much Tushar ji अपना सेटअप भेजने के लिए। बढ़ते गए हमारे अगले सेटअप की तरफ, तो ये हमको भेजा हिमांशु जी ने, जो कि 20 साल के रहने वाले हैं कनाडा के। ये ओरिजिनली जो है दिल्ली के रहने वाले हैं, बट ये अपनी स्टडीज करने के लिए कनाडा रह रहे हैं और साथ ही साथ ये एक स्टूडेंट है। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वही पूरी यार मतलब वेस्टर्न कंट्रीज वाली पूरी यहाँ पर जो आपको वाइब देखने को मिल जाती है पूरे सेटअप से। एंड ओवरऑल देखने में सेटअप जो इनका काफी नीट एंड क्लीन, काफी वेल मेंटेन्ड एंड बहुत ही मिनिमलिस्टिक सा यहाँ पर जो ओवरऑल लुक दे देता है। डेस्क मैं देख के यहाँ पर बता देता हूँ कि आइकिया की डेस्क यहाँ पर यूज कर रहे हैं एंड ओवरऑल सेटअप जो है बहुत प्यारा लग रहा है यहाँ पर देखने में। बात करेंगे यहाँ पर इनके सेटअप की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर ले तो सबसे पहले इनके लैपटॉप के बारे में बात करते हैं। तो लैपटॉप यहाँ पर यूज कर रहे हैं एचपी का पवेलियन Gaming Laptop एंड इसकी स्पेक्स के बारे में बात करें तो प्रोसेसर मिल जाता है एएमडी का Ryzen five fifty six hundred H, RAM इसके अंदर मिल जाती है सिक्सटीन जीबी, ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं G T X sixteen fifty and S S D मिल जाती है इसके अंदर स्टोरेज के लिए जो कि है फाइव हंड्रेड जीबी की। बात करें यहाँ पर हम लोग पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एसर की तरफ से के ए टू सेवन टू जो कि ट्वेंटी सेवन इंचेस के स्क्रीन साइज के साथ में आता है, ten eighty P seventy five hertz के रिफ्रेश रेट के साथ में यहाँ पर आ जाता है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं रॉयल क्लच का R K eighty four wireless mouse, इनके पास लॉजिटेक का जी थ्री ओ फाइव, हेडसेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं हाइपर एक्स के क्लाउड टू एंड ये यहाँ पर वेबकैम भी यूज करते हैं अपने सेटअप के अंदर जो कि है लॉजिटेक का सी नाइन टू टू प्रो। अब बात करें इनके सेटअप के मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम ओवरऑल पूरे सेटअप के अंदर बहुत अच्छा कर रखा है। चैनल रेस वेस का नीचे यूज कर रखा है, बिल्कुल भी केबल्स आपको यहाँ पर जो है अनमैनेज्ड बिल्कुल भी नहीं लगेगी, बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर इन्होंने केबल मैनेजमेंट कर रखा है। ओवरऑल पूरा सेटअप देखने में काफी नीट एंड क्लीन एंड काफी वेल मेंटेन्ड लगता है। अब इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को मोस्टली यहाँ पर यूज करते हैं क्लासेस अटेंड करने के लिए, थोड़े बहुत ही इसके ऊपर गेम भी खेल लेते हैं, जैसे कि मोस्टली इसके ऊपर ये वैलोरेंट वगैरह यहाँ पर खेलते हैं और थोड़ी बहुत ये लोगो डिजाइनिंग वगैरह अपने लैपटॉप के ऊपर यहाँ पर कर लेते हैं, तो उस हिसाब से जो इनको परफॉर्मेंस यहाँ पर काफी डिसेंट मिल जाती होगी। जैसे कि Ryzen five fifty six hundred H है, सिक्सटीन फिफ्टी है, तो टेन एटी पी लेवल की Gaming जो है इनका लैपटॉप यहाँ पर करानी केपेबल है। और साथ ही साथ थोड़ी बहुत अगर डिजाइनिंग एडिटिंग वगैरह हल्की फुल्की करनी होती होगी तो वो भी इनका लैपटॉप जो है बड़े आराम से यहाँ पर इनको करा देता होगा। ओवरऑल आपका सेटअप यार काफी बढ़िया लगा, सजेशन एज सच कुछ भी नहीं है, काफी अच्छा लगा आपका सेटअप यहाँ पर देखने में, बहुत ही प्यारा मिनिमलिस्टिक एंड काफी नीट एंड क्लीन सेटअप आपने यहाँ पर बना रखा है।
Thank you so much Himanshu ji अपना सेटअप भेजने के लिए। बढ़ते गए हमारे अगले सेटअप की तरफ, तो ये हमको भेजा समित्रन ने, जो कि रहने वाले हैं हैदराबाद के, सत्रह साल की इनकी उम्र है एंड ये कॉलेज स्टूडेंट है। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जिन्होंने यहाँ पर अपनी डेस्क है उसको थोड़ा सा अलग तरीके से यहाँ पर लगा रखा है। यूजुअली लोग दीवार से अब जो है अपना लगा करके डेस्क को लगाते हैं, बट इन्होंने दीवार के मतलब साइड में इस तरीके से लगा रखी है यहाँ पर डेस्क। एंड ओवरऑल सेटअप जो इनका काफ़ी सही सा लगता है यहाँ पर देखने में। बाकी बात करते हैं सबसे पहले हम लोग इनकी लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो लैपटॉप जो यहाँ पर यूज़ करते हैं वो आ जाता है यहाँ पर एसर की तरफ से उनका हीलियोस 300। बाकी इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो प्रोसेसर इसके अंदर मिल जाता है इंटेल की तरफ से कोर आई सेवन नाइन्थ जनरेशन वाला प्रोसेसर जो कि है nine seven five zero H. RAM इसके अंदर मिल जाती है टोटल सिक्सटीन जीबी, ग्राफिक्स कार्ड मिल जाता है आर टी एक्स ट्वेंटी सेवेंटी। बाकी एस एस डी इसके अंदर मिल जाती है टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एंड हार्ड ड्राइव टू टीबी की। बात करें इनके पेरिफेरल्स के बारे में तो माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं लॉजिटेक का G five four two hero, headset इनके पास कॉर्सेर के एच एस फिफ्टी, स्पीकर इनके पास डेडिकेटेड कोई है नहीं। बाकी माइक यहाँ पर यूज करते हैं जेनेरिक बी एम एट हंड्रेड। बात करें यहाँ पर हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम इन्होंने अपने पूरे सेटअप के अंदर यहाँ पर जो है काफी डिसेंट कर रखा है। बाकी और थोड़ा बहुत बेटर यहाँ पर कर सकते थे एंड थोड़ा और इंप्रूव इसके अंदर करा जा सकता था। एंड थोड़ा सा इसलिए भी क्योंकि डेस्क की जो तरीका है लगाने का वो थोड़ा इन्होंने अलग यहाँ पर कर रखा है, बाकी फिर भी थोड़ा और इंप्रूवमेंट यहाँ पर करा जा सकता था। बाकी अब बात करते हैं कि ये इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को यहाँ पर यूज़ करते हैं Gaming करने के लिए, स्ट्रीमिंग करने के लिए, एडिटिंग करने के लिए एंड थोड़ा बहुत इसके ऊपर होमवर्क भी करते हैं। परफॉर्मेंस इनको जो है यहाँ पर काफ़ी अबव एवरेज यहाँ पर मिल जाती होगी, जैसे कि आई सेवन नाइन्थ जनरेशन यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, R T X twenty seventy use कर रहे हैं, तो फेयरली डिसेंट स्पेसिफिकेशन इनके लैपटॉप के अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाती है। डेफिनेटली टेन एटी पी लेवल पर तो बहुत अच्छी Gaming इनका लैपटॉप यहाँ पर करा देता होगा। और बाकी स्ट्रीमिंग रिलेटेड भी थोड़ी बहुत स्ट्रीमिंग जो इनका लैपटॉप अच्छी खासी यहाँ पर करा देता होगा, कोई भी दिक्कत इनको यहाँ पर नहीं आती होगी। और बाकी एडिटिंग और होमवर्क तो आप समझते ही हो, वो भी बड़े आराम से इसके ऊपर हो ही जाता होगा। बाकी सजेशंस के बारे में बात करें तो देखो भाई ऐसा कोई भी सजेशन नहीं है आपके स्पेसिफिकेशंस के रिगार्डिंग, मतलब आपका लैपटॉप यार काफ़ी अच्छा पावरफुल सा है, जो आप यहाँ पर पेरिफेरल्स भी यूज़ करते हो वो भी यार काफ़ी बढ़िया है। तो ऐसा यहाँ पर आपको कुछ भी अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है, काफ़ी सही है और ऐसे ही यूज़ करते रहो। Thank you so much Samitran अपना सेटअप भेजने के लिए। अब चलिए इस बढ़ते आगे एंड बात करते हैं हमारे के लिए सेटअप के बारे में। तो यम को भेजा है दक्ष ने, जो कि है चौदह साल के रहने वाले हैं हापुड़ के एंड ये एक यूट्यूबर हैं। बात करें इनके सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यार काफी एक अच्छी साइज की डेस्क है जिसके ऊपर इन्होंने अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है एंड बेसिकली अपने बेडरूम के अंदर ही इन्होंने अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है। काफी जबरदस्त भी लगता है इनका सेटअप यहाँ पर फर्स्ट लुक्स में, मतलब देख के ही लगता है कि हाँ भाई काफी बढ़िया बना रखा है। देख सकते हो ऊपर इन्होंने अपने सेटअप के अंदर यहाँ पर एक टीवी भी लगा रखा है, साथ ही साथ नीचे इन्होंने यहाँ पर अपना लैपटॉप लगा रखा है जिसको कि शायद एक कूलिंग पैड या फिर लैपटॉप स्टैंड के ऊपर इन्होंने यहाँ पर लगा रखा है एंड ओवरऑल सेटअप देखने में काफी जबरदस्त लगता है। बात कर लेते हैं गाइस इनके लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो लैपटॉप यहाँ पर यूज कर रहे हैं लेनोवो का लीजन Gaming Laptop यूज कर रहे हैं। बाकी इसकी इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो प्रोसेसर इसके अंदर मिल जाता है इंटेल की तरफ से कोर आई सेवन नाइन्थ जनरेशन वाला प्रोसेसर नाइनटी सेवन फिफ्टी F। बाकी रैम इसके अंदर मिल जाती है सिक्सटीन जीबी, ग्राफिक्स कार्ड है G T X sixteen fifty, S S D मिल जाती है इसके अंदर टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एंड हार्ड ड्राइव है वन टीबी की। बात करें हम लोग पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर के लिए यहाँ पर जो है सैमसंग का एक अलग से टीवी यहाँ पर यूज करते हैं, उसको एज अ मॉनिटर यहाँ पर यूज करते हैं। ये कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं, कीबोर्ड एंड माउस एक कॉम्बो यूज कर रहे हैं जो कि जेब्रोनिक्स का ट्रांसफॉर्मर वाला कॉम्बो। हेडसेट मिल जाता है हैमर बैश, स्पीकर यहाँ पर यूज कर रहे हैं जेब्रोनिक्स के जेब वॉरियर 2.2। बात करें यहाँ पर हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, सो केबल मैनेजमेंट का काम इन्होंने अपने पूरे सेटअप के अंदर जो यहाँ पर काफी अच्छा कर रखा है, बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर केबल्स को जो है हाइड कर रखा है। ओवरऑल देखने में काफी वेल मेंटेन्ड एंड काफी अच्छा लगता है इनका सेटअप। अब इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को यहाँ पर यूज करते हैं Gaming करने के लिए, वीडियोस को एडिट करने के लिए और थोड़ी बहुत ऑनलाइन क्लासेस को यहाँ पर अटेंड करने के लिए। तो देखो भाई उस हिसाब से परफॉर्मेंस इनको डेफिनेटली यार काफी डिसेंट यहाँ पर मिल जाती होगी। जैसे कि G T X sixteen fifty i seven nine generation वाला सी पी यू यहाँ पर यूज कर रहे हैं, तो उस हिसाब से जो इनको परफॉर्मेंस है टेन एटी पी लेवल की जो Gaming है वो इनका लैपटॉप यहाँ पर कराने केपेबल है। और साथ ही साथ जैसे वीडियो एडिटिंग वगैरह भी करनी होती होगी तो टेन एटी पी लेवल तक की वीडियोस को एडिट करना हो गया, ऑनलाइन क्लासेस को अटेंड करना हो गया, ये सब काम भी काफी अच्छी तरीके से इनका लैपटॉप यहाँ पर करा देता होगा। बाकी सजेशन तो ऐसा कुछ भी नहीं है, जो आप चीजें यहाँ पर यूज कर रहे हो काफी ठीक है, ऐसे यूज करते रहो। और बाकी ओवरऑल आपका सेटअप जो है वो काफी रंगीन सा लगा, कलर्स आप बहुत ज्यादा जो है अपने सेटअप के अंदर यहाँ पर यूज करते हो। बाकी तो यार बढ़िया लगा आपका setup. Thank you so much Daksh ji अपना सेटअप भेजने के लिए। सो इस आई होप की वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी, पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लेना। एंड हाँ गाइस, Grabkeys dot in website और ModxComputers dot com website दोनों को यार जाकर के जरूर चेकआउट करना। इन दोनों ही वेबसाइट्स के लिंक नीचे मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। मिलेंगे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।